तो दोस्तों आज इस वीडियो में हम आंसर कर रहे होंगे कुछ क्वेश्चंस का MERN Stack से रिलेटेड, जैसे कि MERN Stack में और जावा स्प्रिंग बूट में एक्चुअली क्या डिफरेंस है और क्या ज़्यादा रेलेवेंट है। दूसरा, क्या अभी 2024 में इतने समय से लोग MERN Stack MERN Stack कर रहे हैं यूट्यूब पर, क्या आज भी MERN Stack relevant है? क्या आज भी अगर मैं MERN Stack का कोर्स करता हूँ या MERN Stack में अपने आप को बेसिकली ट्रेन करता हूँ एज अ स्किल, तो क्या उसका एडवांटेज है या मार्केट जो है वो ऑलरेडी ज़्यादा सैचुरेटेड हो चुकी है? साथ साथ ये भी बात करेंगे कि फुल स्टैक डेवलपमेंट सीखने के क्या फ़ायदे होते हैं, क्या नुकसान है, या मुझे, चाहे मैं बेसिकली कॉलेज में पढ़ रहा हूँ एज अ स्टूडेंट, मुझे MERN Stack सीखने का क्या फ़ायदा है, या अगर मैं प्रोफेशनल हूँ, ऑलरेडी एक दो साल से जॉब कर रहा हूँ, तो मेरे लिए MERN Stack सीखने का कोई फ़ायदा होने वाला है या नहीं होने वाला है। तो इन कुछ टॉपिक्स पर बात करते हैं। जैसे कि मान लीजिए मैं सबसे पहले उठा लेता हूँ कि MERN Stack जो है, या जो हमने बात की फुल स्टैक डेवलपमेंट सीखने का फ़ायदा क्या होता है। देखिए, आप ये बात समझिए कि एक दो साल पहले तक जॉब्स बहुत ज़्यादा हुआ करती थी, है ना। कोविड के टाइम पर आपको भी याद होगा बहुत सारी जॉब्स आती थी। आजकल मार्केट थोड़ा डाउन है। अगर पहले हंड्रेड जॉब्स आया करती थी तो आजकल दस या पंद्रह जॉब्स ही आपको बेसिकली रेलेवेंट फील्ड में मिलती हैं। पहले क्या होता था, अगर आप देखेंगे कंपनीज मोस्टली किस बेसिस पर हायर करती थी, वो देखती थी कि आपका एप्टीट्यूड, रीजनिंग, इंग्लिश ठीक है या नहीं, और बेसिक कोडिंग बेसिकली देखा करती थी। क्यों? क्योंकि उनको डिमांड ज़्यादा थी और सप्लाई कम थी, यानी बच्चे उनको जो ठीक मिलते थे आईक्यू वाले वो कम मिलते थे। तो मॉडल ये था कि हम बेसिकली बस एक इंटेलिजेंट बच्चे को देखेंगे, इंटेलिजेंट बच्चे को लेंगे और उसके बाद छः महीने की उसकी ट्रेनिंग करेंगे। आपको पता है बड़ी बड़ी कंपनियों के अलग अलग ट्रेनिंग सेंटर्स हैं, वहाँ उसकी ट्रेनिंग करेंगे, रेलेवेंट टेक्नोलॉजी में ट्रेनिंग करेंगे और उसको हम रख लेंगे। अभी क्या है, कंपनी के पास चॉइसेस ज़्यादा हैं, यानी बच्चे कम हायर करने हैं, मार्केट में बहुत सारे बच्चे हैं जो जॉब्स को ढूंढ रहे हैं। तो वो क्या करते हैं, वो ये बोलते हैं कि भैया मैं क्या करूंगा, मैं तो पहले से जो ट्रेंड इंसान है उसी को लेने वाला हूं, मैं छह मंथ की सैलरी इसको क्यों दूं, साथ में ट्रेनिंग कराऊं, मेरा कोई काम भी ना हो। जब मैं पिक एंड चूज कर सकता हूं तो मैं पिक एंड चूज करूंगा। तो क्या होता है, फ्रंट एंड डेवलपर की आप आजकल देखेंगे जॉब ज्यादा आ रही है, backend डेवलपर की जॉब ज्यादा आ रही है, डेटाबेस की जॉब ज्यादा आ रही है। यानी डायरेक्टली एम्प्लॉयर जो है वो एक्सपेक्ट कर रहा है कि आपको ये टेक्नोलॉजीज जो है इसमें आप पहले से कुछ ना कुछ ट्रेनिंग करके आए हैं। तो अभी क्या करना होगा, हमको इंडिविजुअल स्पेसिफिक अपनी स्किल अप करना होगा, स्किल ट्रेनिंग करनी होगी, ताकि हमारे हायरिंग के चांसेस बढ़ सकें और बाकी लोगों के मुकाबले हम कुछ अलग निकल कर सामने आ सकें। फुल स्टैक सीखने का क्या फायदा है, वापस आता हूं मेन क्वेश्चन पर। फुल स्टैक जब आप सीखते हैं तो आप फ्रंट एंड भी सीखेंगे, आप backend भी सीखेंगे, आप डेटाबेस भी सीखेंगे, यानी most of the development jobs जिनकी आजकल हायरिंग निकलती है आप सबके लिए एलिजिबल हो जाएंगे। ठीक है, ये हुई पहली बात। दूसरी बात हम कंपेयर कर लेते हैं कि क्या MERN Stack आज भी रेलेवेंट है 2024 में, और अगर हम कंपेयर करेंगे कि MERN Stack में और जो स्प्रिंग बूट एक काफी पॉपुलर फ्रेमवर्क है जावा का, उसमें क्या डिफरेंस है। यानी अगर मुझे backend बनाना है स्प्रिंग में या backend बनाना है MERN stack में तो क्या डिफरेंस है। देखिए स्प्रिंग नो डाउट बहुत अच्छा फ्रेमवर्क है, बहुत पॉपुलर है, काफ़ी ज़्यादा यूज़ होता है। मैं अगर आ, सही ठीक से वैल्यूएट करूं तो इंडस्ट्री में शायद स्प्रिंग थोड़ा ज़्यादा यूज़ होता है कंपेयर टू मर्न के। मर्न के नंबर्स अभी भी धीरे धीरे बढ़ रहे हैं। या अगर हम backend की बात कर रहे हैं, backend to backend compare कर रहे हैं, तो नोड से ज़्यादा अभी भी थोड़ा स्प्रिंग यूज़ होता है। फिर हम MERN Stack का कोर्स क्यों लेकर आए हैं? हमारे पास भी बहुत सारे बच्चे हैं जिन्होंने डिमांड किया था कि सर स्प्रिंग का कोर्स लेकर आए हैं, हम हम मर्न का क्यों लेकर आए हैं? देखिए मेरा ये एक्सपीरियंस है कि इंटरव्यू में जो भी आपकी परफॉर्मेंस है वो थोड़ी और कम हो जाती है। यानी अगर एक छोटा सा एग्जाम्पल लेकर कंपेयर करें, आपने देखा होगा हमारे पास इंडिया में क्रिकेट का कितना टैलेंट है, है ना। बहुत बड़े बड़े जो प्लेयर्स हैं वो बेसिकली प्रैक्टिस कर रहे होते हैं। प्रैक्टिस कैसे करते हैं बॉलर्स, आपने देखा होगा वो एक कॉइन रखते हैं पिच पर, बॉल करेंगे, बॉल सीधा कॉइन पर लगेगी, स्टंप के ऊपर कॉइन लगाएंगे, बॉल फेंकेंगे, कॉइन से निकल कर जाएगी। बट जब वो फाइनल में बॉल करता है, सुपर ओवर में बॉल करता है, तो वही बॉलर तीन स्टंप पर बॉल नहीं मार पाता। इसका मतलब क्या है? मतलब है प्रेशर, यानी प्रेशर के अंडर आपकी जो परफॉर्मेंस है वो बहुत ज्यादा रिड्यूस हो जाती है। हमारे साथ सेम चीज होती है इंटरव्यू के अंदर, यानी हम जो चीज कर कर गए थे, सिमिलर टाइप के क्वेश्चन जो हमने किए हैं, सिमिलर टाइप के प्रोग्रामिंग चैलेंजेस जो हमने किए हैं, इंटरव्यू में जाकर वो सॉल्व नहीं हो पाते हैं। इसलिए मैं क्या सजेस्ट करता हूं हमेशा कि number of variables, number of चीजें जो आपको याद रखनी है वो कम से कम होनी चाहिए इंटरव्यू में। तो MERN Stack यहाँ, यहाँ MERN Stack सीखने का क्या फायदा है? देखिए चाहे आप backend जावा स्प्रिंग बूट में बनाएं, पाइथन के साथ जेंगो में बनाएं, रूबी के साथ रेल्स में बनाएं, किसी भी आप लैंग्वेज में बना लीजिए, जो फ्रंट एंड है उसके लिए जावास्क्रिप्ट सीखना कंपलसरी है। फ्रंट एंड में जावास्क्रिप्ट के अलावा आपके पास कोई चॉइस नहीं है। आप कोई भी फ्रेमवर्क पढ़ रहे हो, चाहे वो नेक्स्ट जेएस हो, चाहे वो रिएक्ट हो, चाहे वो एंगुलर हो, हमको लैंग्वेज तो बहुत अच्छे से पढ़नी ही पड़ेगी जावास्क्रिप्ट। तो जब जावास्क्रिप्ट एक लैंग्वेज पढ़नी ही है और वो आजकल मॉडर्न लैंग्वेज है, बहुत अच्छी है, ऑलमोस्ट सब काम आप जावास्क्रिप्ट में कर सकते हैं, तो क्यों कॉम्प्लिकेशन इंक्रीज किया जाए? यानी अगर आप ऑलरेडी जावा में बहुत अच्छे हैं तो you can go ahead and learn Spring Boot, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। बट ये बात समझिए कि जितनी कम चीजें याद रखनी होंगी, जितनी कम लैंग्वेजेस का सिंटैक्स आपको याद रखना होगा, उतना अच्छा होगा आपके इंटरव्यू के परफॉर्मेंस के लिए। तो जब हमारे पास फ्रंट एंड में जावास्क्रिप्ट के अलावा और कोई भी चारा नहीं है, तो क्यों ना हम backend भी जावास्क्रिप्ट से ही लिखें, जो कि नोड एग्जाम्पल है। तो होगा ये कि आपको एक ही लैंग्वेज बहुत अच्छे से तैयार करनी पड़ेगी, उससे आप फ्रंट एंड भी लिख पाएंगे, backend भी लिख पाएंगे, डेटाबेस भी कर पाएंगे, DSA की प्रॉब्लम्स भी कर पाएंगे, सब कुछ आप जावास्क्रिप्ट यूज करके ही ठीक से कर सकते हैं। तो उम्मीद कर रहा हूं आपको समझ आया होगा कि स्प्रिंग बूट में और जावास्क्रिप्ट में, बेसिकली नोड जेएस में अगर हम कर रहे हैं, MERN Stack कर रहे हैं, तो उसमें बेसिकली क्या डिफरेंस है और MERN Stack मेरी पर्सनल प्रेफरेंस क्यों रहती है मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स के लिए जो ऑलरेडी कोर जावा में बहुत ज्यादा अच्छे नहीं है, है ना। अगली बात आई कि क्या आज भी अगर हम MERN Stack की बात करेंगे तो क्या वो 2024 में रेलेवेंट है या वो रेलेवेंट अभी नहीं है। देखिए मैंने बहुत सारे एम्प्लॉयर से भी बात की है, बहुत जगह देखा है, होता यह है कि एक चीज के लिए भीड़ तो बहुत ज्यादा बढ़ जाती है, यानी बच्चे तो आपको बहुत ज्यादा मिलेंगे जो MERN Stack MERN Stack कर रहे हैं या बेसिकली MERN Stack पे थोड़ा बहुत कोर्स किया है, ट्रेनिंग किया है, बट उसमें से कितने लोग ऐसे हैं, एंड जब मैं बच्चे बोल रहा हूं I mean बच्चे, प्रोफेशनल, सब लोग, है ना, कितने लोग ऐसे हैं जो MERN Stack पर कॉन्फिडेंटली कोई बेसिकली अगर कोई प्रोजेक्ट दिया जाए तो प्रोजेक्ट खुद से कर सकते हैं, या अगर एम्प्लॉयर उनसे कोई भी क्वेश्चन पूछ रहा है, इंटरव्यू में कुछ प्रॉब्लम दी जाती है बनाने के लिए तो बना सकते हैं।
फैक्ट बात यह है कि बहुत सारे लोग हमारे यहाँ पे, हमारे देश में डिग्रीज हैं, बेसिकली कोर्सेज के सर्टिफिकेट्स भी हैं, बट नॉलेज उस लेवल की नहीं है। तो अगर आप ठीक से किसी भी टेक्नोलॉजी की तैयारी कर रहे हैं तो जॉब्स की किसी में भी कमी नहीं है, चाहे वो स्प्रिंग बूट हो, चाहे वो हमारा MERN Stack हो या अदर जॉब्स हो, डेवऑप्स की जॉब्स हो, टेस्टिंग की जॉब्स हो, इन जनरल डेवलपमेंट की जॉब्स हो, तो जॉब्स की कोई कमी नहीं है। ओवर सेचुरेशन कहीं से कहीं तक भी नहीं हुआ है। यानी अगर आपको बेसिकली ठीक से ट्रेनिंग मिलती है, आपको ठीक गुरु मिल जाता है, आप ठीक से मेहनत करते हैं और आप सच में एक लेवल ऑफ कॉन्फिडेंस पर मर्न के पहुंच रहे हैं, तो सैचुरेशन की कोई प्रॉब्लम नहीं है। हमको सिर्फ एक जॉब चाहिए और वो जॉब हमको बहुत आराम से मिल सकती है। मैं थोड़ी सी और बात करता हूँ ये जो कोर्स हमने लॉन्च किया है इसके बारे में। देखिए, सबसे पहली बात, क्या सर सारा का सारा कंटेंट जो आप ये बात कर रहे हैं, MERN Stack की बड़ी बात हो रही है, क्या वो यूट्यूब पर आएगा? देखिए, सारा content free of cost YouTube पर आने वाला है। आपने हमारा पुराना रिकॉर्ड भी देखा है, चाहे जावास्क्रिप्ट हो चाहे रिएक्ट हो, हम जो भी कोर्स पिक करते हैं उसको पूरा कंप्लीट करके यूट्यूब पर डालते हैं, है ना। उसके चाहे प्रोजेक्ट्स हो, सर्टिफिकेशन हो, पूरा का पूरा कंटेंट हो, तैयारी हो, कुछ भी ऐसा नहीं है जो हम छोड़ते हो, है ना। सेम चीज होने वाली है पूरे MERN Stack के साथ। रिएक्ट ऑलरेडी आ चुका है, नोड जेएस अब बेसिकली आना शुरू हो गया है हमारे बाइट्स चैनल पर। अगर आपने उसको अभी तक नहीं देखा है, डिस्क्रिप्शन में आपको बाइट्स चैनल का लिंक मिलेगा, जहां हम छोटे छोटे पार्ट्स में भी नोड जेएस को डाल रहे हैं। बाद में हम पूरा एक वन शॉट बनाकर बेसिकली kgcoding पर भी डालने वाले हैं, है ना। तो वहां पर नोड जेएस भी आएगा, एक्सप्रेस भी आएगा, मोंगो भी आएगा, प्रोजेक्ट्स भी आएंगे। तो अगर आप MERN Stack सिर्फ फॉलो करना चाहते हैं, content is what you are interested in, तो सब कुछ kgcoding पर एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट आने वाला है। तो सर फिर कोर्स किसके लिए है, किसको लेना चाहिए, किसको नहीं लेना चाहिए? देखिए, कोर्स हम बेसिकली दो तीन चीजों की वजह से बना रहे हैं। मेन जो बच्चों की कंप्लेन्स हैं, जो प्रॉब्लम्स हैं, वो क्या है? सर आप वीडियो तो डाल देते हैं, महीने में एक कोर्स पूरा का पूरा आ जाता है, बट हम रेगुलरिटी के साथ पढ़ाई नहीं कर पाते। जब रेगुलरिटी के साथ पढ़ाई करने की कोशिश करते हैं तो डाउट्स आ जाते हैं, और वो डाउट्स क्योंकि सॉल्व नहीं होते तो आगे की प्रोग्रेस नहीं हो पाती। आपके साथ प्रोजेक्ट्स तो बना लेते हैं यूट्यूब पर देखकर, बट जब अपना कोई प्रोजेक्ट करने जाते हैं तो कॉन्फिडेंस नहीं आता। इन सब प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हम ये लाइव कोर्स लेकर आए हैं, जहां पर मैं डेली डेढ़ डेढ़ से दो घंटे की आपकी एक लाइव क्लास लगा रहा हूँ। मंडे टू फ्राइडे 8 पीएम पर आपकी क्लास लगेगी। मैं खुद सब कुछ लाइव पढ़ा रहा हूँ, ये कोई रिकॉर्डेड लेक्चर्स नहीं है जो लाइव की तरह ड्रॉप किए जा रहे हैं। मैं वहां पर मौजूद हूँ, आपका जो भी डाउट होगा, क्लास का डाउट क्लास में ही सॉल्व किया जाएगा, क्लास का डाउट क्लास से आगे नहीं जाएगा, है ना। तो इससे क्या होगा, आपकी डाउट्स की प्रॉब्लम सॉल्व होंगी। हम वहां पर तो सिक्स हमने इंडस्ट्री लेवल प्रोजेक्ट्स अपने बेसिकली वेबसाइट पर मार्क किए हैं, आप जाकर चेकआउट कर सकते हैं। वो तो करेंगे ही करेंगे, उससे ज्यादा प्रोजेक्ट्स भी करेंगे, साथ साथ आपको पर्सनल प्रोजेक्ट्स भी असाइन किए जाएंगे जिनको आप साथ साथ हमारे कर सकें, और उसमें जो आपको डाउट आ रहा है अपने आप उसको भी हमारे साथ शेयर कर सकें, वो भी लाइव क्लास में अपना डाउट शेयर कर सकें। उसके अलावा आपके पास एक personal one to one mentor होगा हर बच्चे के पास, जो आपकी हर बात का ध्यान रखेगा, आपकी प्रोग्रेस का ध्यान रखेगा, आपको क्या दिक्कत हो रही है स्पेसिफिकली, आपके लिए क्या सोल्यूशन होना चाहिए, इन सब बातों का ध्यान रखेगा। और हर बच्चे के पास मेरा पर्सनल फोन नंबर रहता है। मैं हमेशा जो भी मेरे लिए बच्चे, जो भी बच्चे एडमिशन ले रहे हैं उनके लिए हमेशा एक्सेसिबल हूँ। आप मुझे कभी भी मैसेज कर सकते हैं, कभी भी फोन कर सकते हैं, आपका जो भी डाउट है वो यहाँ पर मैं सॉल्व कर रहा हूँ।
एक डाउट जो और बच्चे पूछ रहे हैं वो है फीस का। देखिए जैसा कि मैंने बताया, अगर आप बाकी कोर्सेज से कंपेयर कर रहे हैं तो जो बाकी कोर्सेज में मिलता है आपको रिकॉर्डेड कंटेंट, वो हम यूट्यूब पर एकदम फ्री देने वाले हैं। हम यहाँ पर किस लिए कोर्स लेकर आए हैं? पर्सनल सर्विस के लिए, पर्सनल अटेंशन के लिए। और उसके लिए क्या होगा, हमारे हमको एक टीम हायर करनी पड़ेगी, मेंटर्स हायर करने पड़ेंगे और उसका एक कॉस्ट है जो हमको बच्चों को पास ऑन करना है। उसके बाद भी अगर आपको ऐसा लगता है कि नहीं सर मेरी कोई पर्सनल सिचुएशन है, मैं पढ़ना तो आपसे चाहता हूं बट उसके बाद भी मैं ये फीस नहीं पे कर सकता, वीडियो के नीचे आपको एनीवे इंटरेस्ट फॉर्म मिलेगा। इसके अलावा भी आपका कोई भी डाउट हो कोर्स के बारे में, आप वो इंटरेस्ट फॉर्म भरिए। अगर फीस से भी रिलेटेड कोई इशू है, आप वो इंटरेस्ट फॉर्म भरिए। मैं और मेरी टीम आपसे बात करेंगे, आपकी सिचुएशन को समझेंगे और जो भी बेस्ट हो सकता है आपके लिए वो हम यहाँ पर कर रहे होंगे। मैं उम्मीद कर रहा हूँ दोस्तों इस वीडियो से आपको काफी सारी चीजें क्लियर हुई होंगी। MERN Stack का बेसिकली क्या मतलब है, MERN Stack क्यों सीखना है, क्या MERN Stack अभी भी रेलेवेंट है या नहीं, MERN Stack और स्प्रिंग बूट में MERN Stack को हमको क्यों प्रेफर करना है, है ना। ये बहुत सारे डाउट्स थे, बहुत सारे कंफ्यूजन थे बच्चों के, जो हमने आज यहाँ पर दूर करने की कोशिश की है। एक ये भी मुझे बहुत सारे लोगों ने कंप्लेन किया है कि सर आप बच्चे बोलते हैं क्या ये प्रोफेशनल्स के लिए नहीं है। देखिए मैं एक बात और बता दूं, इस कोर्स में जो हमको एडमिशंस मिले हैं उसमें ट्वेल्थ पास लोग भी हैं, उसमें बी ए बी एस सी वाले लोग भी हैं, उसमें बीटेक वाले लोग भी हैं, फोर्टी फोर्टी फाइव ईयर ओल्ड्स भी हैं जो उस पुराने बेसिकली इंजीनियरिंग ग्रेजुएट्स हैं, है ना। बहुत सारे लोग, मोस्टली लोग ऐसे हैं जिनको दो तीन साल चार साल का एक्सपीरियंस है और उसके बाद वो एक दूसरी बेटर जॉब ढूंढ रहे हैं या डेवलपमेंट प्रोफाइल में स्विच करना चाहते हैं। मैं क्यों बता रहा हूं, मैं इसलिए बता रहा हूं कि कोर्स हम एकदम जीरो से स्टार्ट करने वाले हैं। एज्यूमिंग बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनको डेवलपमेंट नहीं पता है, बट हमारे कोर्स का गोल यही है कि हम उसको इस लेवल तक लेकर जाएं कि मोस्ट ऑफ द जो लोग हैं वो अपनी एक सेकंड जॉब या फर्स्ट जॉब की तरफ आसानी से जा सकें, है ना। एक ओनली चीज जो मैं इस कोर्स में प्रॉमिस नहीं कर सकता हूं वो ये है कि हमने टाइमलाइन बोला है फोर मंथ्स का, हम क्वालिटी के साथ कॉम्प्रोमाइज नहीं करेंगे। ऐसा हो सकता है टाइम ड्यूरेशन फोर से फोर एंड हाफ मंथ्स हो जाए या फाइव मंथ्स हो जाए, है ना। पर हम ये मेक श्योर करेंगे कि मैं आगे ना भाग रहा हूं, बच्चे पीछे ना भाग रहे हों, हम सब लोग कॉन्सेप्ट के साथ साथ भाग रहे हों, साथ साथ सब बच्चों को जो भी डाउट्स हैं वो वहीं पर क्लियर हो and by end of the course सब लोग अपने आप को एक कॉन्फिडेंट फुल स्टैक डेवलपर की तरह देख सकें और मर्न के कोई भी प्रोजेक्ट या कोई भी चीजें हैं तो उनको अच्छे से सॉल्व कर सकें। इसके अलावा अभी भी आपका कोई डाउट है, मैंने जैसे बता सकते हैं, सकते हैं वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं, आपका जो भी डाउट है वो मैं और जो हमारी टीम है वो बेसिकली पूरी तरह से सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। इसके साथ आपसे अलविदा लेता हूं। जय हिंद, जय भारत।